आज हम करेंगे प्रकाश के अपवर्तन का टॉपिक नंबर थ्री, निरपेक्ष तथा सापेक्ष अपवर्तनांक में क्या संबंध है, absolute and relative refractive index. ठीक है, तो पहला हमारे पास जो पॉइंट आता है कि सापेक्ष अपवर्तनांक क्या है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाए। देख लो अब सापेक्ष अपवर्तनांक क्या होता है। यदि प्रकाश किरण, क्या यदि प्रकाश किरण, यदि प्रकाश किरण, यदि प्रकाश किरण किसी एक माध्यम से, किसी एक माध्यम से, किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में, दूसरे माध्यम में जा रहा है तो, जा रहा है तो अनुपात साइन आई बटा में साइन आर, साइन आई बटा में साइन आर को पहले माध्यम के सापेक्ष, पहले माध्यम के सापेक्ष, पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरा माध्यम का, दूसरा माध्यम का सापेक्ष अपवर्तनांक कहलाता है। दूसरे माध्यम का सापेक्ष अपवर्तनांक कहलाता है, कहलाता है। ठीक है, अर्थात जो हमारे पास फार्मूला मिलेगा वन एन टू, पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक, पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक वन एन टू बराबर साइन आई बटा में साइन आर, साइन आई बटा में साइन आर।